हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टो क्विक बाइट्स ओफ मराथी विद काउशिक, अभी मैं थोड़े देर सो रहा था, तो मैंने सोचा कि आज का हमारा टॉपिक इसी के बारे में हम लोग बात करते हैं, सोना, सोना को मराथी में कहते हैं, जोपने, जोपने, तो अगर आपको कहना ह मैं रोज आठ घंटे सोता हूं, मी रोज आठ तास जोपतो, लड़की ये तो कहेगी, मी रोज आठ तास जोपते, मैं दोपर में सोता हूं, मी दुपारी जोपतो, या मी दुपारी जोपते, मैं दोपर में सोता नहीं, मी दुपारी जोपत नहीं, लड़का लड़की दोन नहीं हर किसी को कम से कम आठ घंटे सोना चाहिए प्रत्य काला प्रत्य काने कमित कमी आठ तास जोपल पाहिजे हर किसी ने उसको मरा ठीवड़ है तो हर किसी को करना चाहिए तो हम कहेंगे प्रत्यकाने जोपल पाईजे प्रत्यकाने आठ तास जोपल पाईजे यह सेहत के लिए अच्छा है यह तब्यति साथी सांगला है इसी कंटेक्स में और एक फ्रेज है कि जोप येने मतलब नीन आना मतलब तुम कुछ बोरिंग चीज देख रहे हो तो आपको यह देखते देखते मुझे नीन दा गई तो नीन को मराठी में केते जोप आना को कहते येने जोप येने कॉलेज मत धिये बोरिंग लेक्चर आइकता आइकता मला जोप आली तो जोप ये वर्ड है फेमिनाई इसलिए हम लोग बोलते जोप आली दूसरी एक फ्रेज है जोप लागने जोप लागने इसका मतलब है कि तुम जब तुम्हें कितनी तुरंत नीन आ जाती है मतलब यह कहना है कि जैसे मैं लेट गया मुझे इमिजेटली नीन आ गई मी सोफयावर बस लो आणी मला लगेज जोप लागने या अगर तुम भहुत थके हुए हो तो ट्रैवल करून आल्यावर घरी आलया आलया मला जोप लागने मतलब मैं ट्रैवल करके आया उसके बाद घर आने के बाद तुरंत मुझे नीन आ गई तो इस तरीके से आज हमने sentences देखे, जोप मतलब नीन, जोप येने, जोप लागने, जोप ने, ये वप, तो आप भी सब लोग इसी words और phrases के कुछ sentences जरूर राए किजिए और मुझे comment करके जूरूर बताना, and keep watching my videos and do visit my website learnmarathiwithkaushik.com. Thank you, see you in the next video.